हेलो क्लास ट्वेल्व, चलिए अब हम लोग The enemy चैप्टर की आगे की स्टोरी देखते हैं और ये देखते हैं कि सदाओ ने किस तरह से उस यंग मैन को, उस नौजवान को हेल्प की थी। पहले हम पढ़ चुके हैं कि सदाओ ने उसे समझा दिया था कि वो एक नाव का इंतज़ाम और कुछ खाने पीने की चीज़ों का इंतज़ाम कर देगा और सामने में आइलैंड वो उसको भेजना चाह रहा था सदाओ। उसके पास एक बोट थी, बोट की मदद से वो उस नौजवान को भागने में मदद करने वाला था। अब आगे देखिए, जब वो ये बात उस नौजवान को बताता है तो वो the young man nodded in perfect comprehension, ऐसे लगा जैसे वो पूरी बात समझ गया हो। ओके ही सेड सिंपली, उसने सिर्फ ओके कहा। Sadao did not see him again until the evening. फिर शाम होने तक सदाओ उसके पास नहीं आया। As soon as it was dark, he had dragged the stout boat down to the shore, and in it he put food and bottled water that he had bought secretly during the day, as well as two quilts he had brought he had bought at pawn shop. और जैसे ही अंधेरा हुआ, सदाओ ने अपनी बोट को घसीट कर क्या किया, किनारे तक ले गया, समुद्र के किनारे तक, और उसमें खाना पीने का बॉटल पानी जो होता है वो, क्योंकि समुद्री पानी तो खारा होता है, पी नहीं सकते, तो बॉटल में पानी, पानी और साथ ही साथ चुपचाप से गुप्त रूप से वो दिन में इकट्ठा कर लिया था उसने, ये सब चीज़ें ख़रीद कर ले आया था। और इसके साथ ही साथ दो कंबल भी उसने ख़रीद लिया था पॉन शॉप से। पॉन शॉप कहते हैं उनको जो जहाँ पर पुरानी चीज़ें आप जाकर ख़रीद सकते हो। The boat he had tied to the post in the water, और उसके बाद बोट को उसने समुद्र के किनारे बांध दिया। For the tide was high, क्योंकि उस समय हाई टाइड थी। There was no moon, रात अंधेरी थी। And he worked without a flash light, और चूँकि वो चूँकि हमेशा वहाँ पर रहा, बचपन से वहाँ रह चुका था, इसलिए हर चीज़ से वो वाकिफ़ था। स्वाभाविक है कि उसको फ्लैश लाइट की भी ज़रूरत नहीं पड़ रही थी, हालांकि बिल्कुल अंधेरा था। When he came to the house, he entered as though, uh, as though he were just back from his work. और जब वो घर में आया तो उसने ऐसा शो किया कि जैसे वो अब काम से लौटा हो। So Hana knew nothing, इसलिए हाना को कुछ भी पता नहीं चला। Yumi was here today, she said as she served his supper. जब वो खाना परोस रही थी हाना सदाओ को, तो उसने बताया कि यूमी आज वहाँ पर आई थी। Though she was no modern, वैसे तो वो मॉडर्न नहीं है, still she did not eat with him, फिर भी वो हाना बहुत मॉडर्न है, अमेरिका में पढ़कर आई है, लेकिन इसके बावजूद भी वो पति के साथ बैठकर खाना नहीं खाती थी। Yumi cried over the baby she went on with a sigh एक लंबी सांस लेते हुए उसने कहा कि यूमी जब आई थी ना तो बच्चे के लिए बड़ा रो रही थी। She misses him so him so और वो बच्चे को बहुत मिस करती है। The servant will come back as soon as the foreigner is gone Sadao said तो सदाओ ने कहा कि सारे नौकर ना वापस आ जाएँगे अगर ये, जब ये फॉरेनर यहाँ से चला जाएगा। He went into the guest room that night before he went to bed himself and checked carefully the American's temperature, the state of the wound, and his heart and pulse. रात में वो गेस्ट रूम में आया और जा सोने जाने से पहले और बहुत ध्यान से उसने उस अमेरिकन के टेम्परेचर को चेक किया, उसके घाव की दशा देखी कैसी है वो एंड his heart heart और पल्स भी उसने चेक किया। The pulse was irregular but that was perhaps because of excitement. उसने पाया कि पल्स जो है थोड़ी इरेगुलर है, लेकिन वो समझ रहा था कि ये कैदी जो है, चूँकि अब इसे फ्रीडम मिलने वाली है तो कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड है, इस वजह से पल्स थोड़ी इरेगुलर है। The young man's pale lip was pressed together उसने होठों को बिल्कुल दबा रखा था एंड his eyes burn और आँखें जल रही थी। Only the scar on his neck were red और आँखें वो गर्दन पे जो निशान थे वो लाल थे। I realise you are saving my life again he told Sadao. Sadao को उसने कहा कि मैं समझ सकता हूँ आप दोबारा मेरा जीवन बचा रहे हैं। Not at all Sadao said. नहीं, बिल्कुल नहीं। It is only inconvenient to have you here any longer. Sadao ने कहा कि सिर्फ हमारे लिए बहुत इनकन्वीनियंट है कि तुम यहाँ पर हो, है ना, तुम्हारा यहाँ रहना हमारे लिए बहुत ही इनकन्वीनियंट है। He had hesitated a good deal about giving the man a flashlight. उसके बाद उसको थोड़ी सी हेजिटेशन हो रही थी काफ़ी हद तक, क्योंकि उसे लग रहा था कि फ्लैश लाइट इसको दें कि ना दें। But he had decided to give it to him after all. लेकिन अंत में उसने फैसला किया कि वो उस नौजवान को फ्लैश लाइट दे देगा। It was a small one his own. वो छोटा सा फ्लैश लाइट था जो कि सदाओ का खुद का था। Which he used at night when he was called. इस फ्लैश लाइट को वो रात में इस्तेमाल किया करता था जब भी उसे कहीं से बुलावा आता था। If your food runs out before you catch a boat, he said. उसने उस नौजवान को बताया कि अगर तुम्हारा खाना ख़त्म हो जाता है इसके पहले कि तुम्हें कोई बोट मिले, दूसरा बोट भागने के लिए मिले, signal me two flashes at the same instant the sun drops over the horizon. जब शाम ढल रही हो तो उस समय तुम मुझे दो बार फ्लैश लाइट चमका के बताना कि तुम्हारा खाना ख़त्म हो गया है। Do not signal in darkness अंधेरे में तो तुम फ्लैश लाइट बिल्कुल नहीं जलाना for it will be seen क्योंकि किसी न किसी की नज़र पड़ जाएगी उस पर If you are all right but still here there signal me once और अगर तुम बिल्कुल ठीक ठाक हो और फिर भी वहाँ पर उस आइलैंड में फंसे हुए हो तो मुझे एक बार सिग्नल देना। You will find fresh fish easy to catch but you must eat them raw a fire would be seen. तो उसने कहा कि वैसे तो वहाँ पर समुद्र में तुम्हें फ्रेश फ़िश मिल जाएगी, पकड़, आसानी से पकड़ सकते हो तुम उसको, लेकिन उसे कच्चा ही खाना होगा, क्योंकि अगर तुम आग जलाओगे और धुआँ उठेगा तो लोग तुमको देख लेंगे। Okay the young man breathed लंबी सांस लेते हुए उसने कहा कि ठीक है। He was dressed now in a Japanese clothes which Sadao had given him. उसके बाद उसने जापानीज़ कपड़े पहन लिए जो सदाओ ने उसको दिए थे। And at last moment Sadao wrapped a black cloth about his blonde head. अंत में सदाओ ने आखिरी समय में सदाओ ने उसके सिर पर एक काला कपड़ा लपेट दिया क्योंकि उसके बाल जो थे वो तो गोल्डन कलर के थे। Now Sadao said, ठीक है, अब अब क्या करना है। The young American without a word shook shook Sadao's hand warmly and then walked quite well across the floor and down the uh, step into the darkness of the garden. और उसके बाद उस नौजवान अमेरिकन ने बिना शब्द बोले सदाओ से हाथ मिलाया बहुत गर्मजोशी से और बहुत धीमे धीमे वहाँ से निकला, गलियारा क्रॉस किया और उसके बाद गार्डन के अंधेरे में चला गया। Once twice Sadao saw his light flash to find his way. Sadao ने देखा कि एक दो बार उसने फ्लैश लाइट जलाया था, शायद रास्ता ढूँढने के लिए जलाया होगा। But that would not be suspected, लेकिन इससे कोई शक नहीं हो सकता है। He waited until the shore, until from the shore there was one more flash. वो तब तक इंतज़ार करता रहा जब वो किनारे तक, किनारे पहुंचने के बाद वो एक बार फ्लैश लाइट न जलाए। Then he closed the partition और उसके बाद वो अंदर आकर उसने पार्टीशन बंद कर दी। That night he slept. उस रात सदाओ को अच्छी नींद आई। You say the man escaped, the general asked faintly. General ने बड़े ही कमज़ोर आवाज़ में उससे पूछा कि तुम बता रहे थे कि वो आदमी भाग गया है। He had been operated upon a week before. एक सप्ताह पहले ही उसका ऑपरेशन हुआ था। An emergency operation to which Sadao had been called in the night.
जनरल का जो है अभी एक सप्ताह पहले ही ऑपरेशन हुआ था और इमरजेंसी ऑपरेशन हुआ था और इसलिए सदाओ को रात में उसे देखने के लिए बुलाया गया था कि एक बार मरीज़ की जाँच कर लो। For twelve hours Sadao had not been sure the general would live. बारह घंटे तक सदाओ को इस बात का विश्वास नहीं था कि जनरल जीवित बच पाएगा। The gall bladder was much involved, इसमें गॉल ब्लडर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व था। Then the old man had begun to breathe deeply again. फिर वो बूढ़े बूढ़ा इंसान जो है वो लंबी लंबी साँसें लेने लगा एंड टू डिमांड फूड और खाना मांगने लगा। Sadao had not been able to ask about the assassins. यही कारण था कि सदाओ ने उसे पूछ नहीं पाया कि हत्यारे आए थे कि नहीं आए थे। So far he knew they had never come. हालाँकि उसे ये बात समझ में आ रही थी कि वो कभी नहीं आए। The servant had returned, sir नौकर वापस आ गए थे। And Yumi had cleaned the guest room thoroughly and had burnt sulphur in it to get the white man's smell out of it. अब नौकर घर में आ गए थे। यूमी ने उस गेस्ट रूम को बहुत अच्छे से साफ़ कर दिया था, सल्फ़र भी जला दिया था ताकि उस गोरे व्यक्ति की जो स्मेल है वो घर से बिल्कुल ख़त्म हो जाए। Nobody said anything, किसी ने कुछ नहीं बोला। Only the gardener was cross, सिर्फ गार्डनर का मुँह जो था वो थोड़ा सा रूखा था। Because he had not he had got behind with his chrysanthemum, और क्रिसेंथेमम के पौधे को वो देख नहीं पाया था। But after the week, Sadao felt the general was well enough to be spoken to uh, about the prisoner. लेकिन एक सप्ताह के बाद सदाओ ने पाया कि जनरल की हालत अब कुछ ऐसी हो गई है कि उससे बातचीत की जा सके और कैदी के बारे में कुछ कहा जा सके। Yes excellency, he escaped, Sadao now said. Sadao ने कहा कि एक्सेलेंसी वो तो भाग गया। ही कफ्ड, खांसा, signifying that he had not said all he might have said. ये, ये कहने के लिए खांसा कि अभी और कुछ भी बोलना है। But was unwillingly to disturb the general further, लेकिन उसकी इच्छा नहीं हो रही थी कि वो जनरल को और डिस्टर्ब करे। But the old man opened his eye suddenly, लेकिन तभी उस बूढ़े व्यक्ति ने अपनी आँखें अचानक खोल ली। That prisoner, he said with some energy, थोड़ी ताकत लगाकर उसने कहा कि अच्छा वो कैदी जो था, did did I not promise you I would kill him for you, मैं क्या मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था कि मैं उस तुम्हारे लिए उसे जान से मरवा दूँगा। You did excellency, Sadao said. तो सदाओ ने कहा कि हाँ एक्सेलेंसी, आपने तो कहा था। Well well, the old man said in a tone of amazement. अच्छा अच्छा, बहुत ही ताज्जुब से उसने ऐसा कहा। सो I did, अच्छा ऐसा किया था मैंने। But you see I was suffering a good deal, लेकिन तुम देखो मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही थी। The truth is, सच्चाई ये है कि I thought of nothing but myself, मैं तो और किसी चीज़ के बारे में सोच ही नहीं रहा था, सिर्फ अपने बारे में सोच रहा था। In short I forgot my promise to you, और अगर इसमें छोटे रूप में कहें तो मैं सचमुच तुमसे प्रॉमिस किया, जो जो किया था कि एसेसिन भेजूँगा, वो मैं भूल गया। अपने वादे को मैं भूल गया। I wondered your excellency Sadao murmured Sadao ने बुदबुदाते हुए कहा कि हाँ मैं तो वैसे ही मैं यही सोच रहा था। It was certainly very careless of me the general said general ने कहा कि मेरी मेरी तरफ़ से तो सचमुच बहुत केयरलेस वाली बात हुई है। But you understand it was not lack of patriotism और डेलीरेशन ऑफ़ ड्यूटी लेकिन तुम समझ ही सकते हो, मैं इतनी तकलीफ़ में था कि इसका मतलब ये नहीं है कि मैं देशभक्त नहीं हूँ या अपनी ड्यूटी को सही तरीके से नहीं कर पाता हूँ, चूँकि मैं तकलीफ़ में था इसलिए भूल गया। He looked anxiously at his doctor बड़े ही चिंतित होकर वो डॉक्टर की तरफ़ देखा। If the matter should come out you would understand that wouldn't you ये बात अगर खुल गई तो तुम समझ सकते हो, बहुत अच्छी तरह समझ रहे हो ना। Certainly your excellency Sadao said बोले कि हाँ बिल्कुल समझ रहा हूँ excellency. He suddenly comprehended that general was in palm of his hand तभी उसने महसूस किया कि जनरल ने उसका हाथ पकड़ लिया था। That was a consequence he he himself was perfectly safe इसका अर्थ ये था कि अब वो बिल्कुल सेफ़ है। I can swear to your loyalty excellency मैं आपकी वफ़ादारी पर आ, की कसम खा सकता हूँ। मतलब मैं जानता हूँ कि आप बहुत वफ़ादार हैं। He said to the old general उस बूढ़े जनरल को उसने कहा and to your zeal about the enemy और दुश्मन के लिए आपका कैसा रवैया होता है ये भी मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। You are a good man the general murmured general ने बुदबुदाते हुए कहा कि तुम बहुत अच्छे इंसान हो। एंड क्लोज his eyes और अपनी आँखें बंद कर ली। You will be rewarded तुम्हें तो प्राइज़ दिया जाएगा रिवार्ड दिया जाएगा। But Sadao searching the spot of blank in the twilight sea that night लेकिन सदाओ जो था घर पहुँचते ही पहले वो उस आइलैंड की तरफ़ देख रहा था शाम के समय कि शायद कुछ उधर से सिग्नल आ जाए। He had his reward असली रिवार्ड तो उसके लिए यही था कि वो कैदी जो है वहाँ से बच निकला। There was no prick of light in the dusk शाम के समय कहीं पर कुछ ऐसी रोशनी उसको नज़र नहीं आई। No one was on the island island पर कोई नहीं था। His prisoner was gone वो उसका कैदी जा चुका था। सेफ़ डाउटलेस कोई शक नहीं है, बहुत सेफली जा चुका था। For he had warned him to wait for only for a Korean fishing boat और उसने उसको चेतावनी दे दी थी कि तुम सिर्फ़ कोरियन फिशिंग बोट का वेट करना, जैसे ही वो आएँगे तुम उस पर बैठकर जा सकते हो। He stood for a moment on the veranda कुछ क्षण के लिए वेरेंडा पर में खड़ा रहा gazing out to the sea from whence the young man had come that other night.
और उस समुद्र की तरफ देख रहा था जहाँ पर से एक समय वो कैदी, वो नौजवान जो था, इसके उसको मिला था। And into his mind, although without reason, there came other white faces he had known. और पता नहीं क्यों अचानक उसके मन में ये सब पुराने गोरे चेहरे नज़र आने लगे जब वो अमेरिका में था तब की बात है। The professor at whose house he had met Hana, उस प्रोफेसर का चेहरा जहाँ जिसके घर पर हाना से उसकी पहली मुलाकात हुई थी। अ डल मैन, बड़ा ही डल सा व्यक्ति था। And his wife had been a silly talkative woman, उसकी पत्नी बड़ी बेवकूफ़ बातूनी औरत थी। In spite of his wish to be kind, वैसे वो चाहती थी कि वो दयालु दिखे। He remembered his old teacher of anatomy, उसे अपनी पुराने एनाटॉमी के टीचर याद आए, who had been so insistent on mercy with the knife. वो हमेशा यही सिखाते थे कि नाइफ़ के साथ, मतलब जो डॉक्टर की नाइफ़ होती है उससे बहुत ही दयालुता से पेश आना चाहिए, मतलब नाइफ़ का इस्तेमाल करने के समय थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए डॉक्टर को। And then he had remembered the faces of his fat and slatternly lady, और फिर उसको अपनी वो मोटी जो मकान मालकीन थी वो नज़र याद आई। He had not, he had had great difficulty in finding a place to live in America because he was Japanese. उसे याद आया कि अमेरिका में उसे रहने के लिए बड़ी डिफ़िकल्टी हो रही थी कि कोई भी अमेरिकन जापानीज़ को अपने घर में किराए पर नहीं रखना चाह रहा था। The American were full of prejudice, क्योंकि वो थोड़े से पहले से ही शक्की किस्म के थे। It had been bitter to live in it, और ऐसे माहौल में रहना बड़ा ही कड़वाहट वाला होता है। नोइंग हिमसेल्फ there superior, क्योंकि अमेरिकन लोग अपने आप को सबसे सुपीरियर समझते थे। How he had despised the ignorant and dirty old women who had at last consented to house him. फिर उस गंदी सी महिला को उसे कितना घृणा करता था वो, जिस जिसने किसी भी तरह से अपने घर में रहने के लिए उसको जगह दी थी। इन हर मिजरेबल होम, बेकार सा घर था, बहुत ख़राब सा घर था। He had once tried to be grateful to her. एक बार वो बहुत ही उसके प्रति ये क्या कहते हैं हम, जैसे किसी के लिए आभारी होना है ना, तो वो उसके लिए बहुत ही आभारी था। She had his last year nursed him through influenza, क्योंकि आखिरी साल में तदाओ को वहाँ पर अमेरिका में इन्फ्लुएंजा हो गया था और उसने उसकी सेवा की थी। But it is difficult for she was no less repulsive to him in her kindness. वैसे तो दयालु थी लेकिन सदाओ को वो पसंद नहीं थी। Now he remembered the youthful haggard face of the his prisoner, white and repulsive. फिर उसको उस व्यक्ति का जो प्रिजनर था उसका चेहरा नज़र आया जिसके पतले से चेहरे, पतला सा चेहरा था, गोरा, उसको देखकर भी वो पस, उसको पसंद नहीं कर रहा था। स्ट्रेंज ही थॉट बड़ी अजीब बात है, उसने मनी मन सोचा। I wonder why I could not kill him मैं सोचता हूँ कि मुझे ताज्जुब होता है कि मैंने क्यों नहीं उसको जान से मार डाला। क्योंकि अगर वो उसे जान से मार देता तो फिर घृणा की जीत होती। यहाँ पर क्या हुई? सेवा और दया की जीत हुई। जो सेवा और दया होता है, क्या होता है? ये एक पॉजिटिव गुण होता है। घृणा तो एक निगेटिव गुण है। तो एक पॉजिटिव गुण की जीत हुई और यही कारण था कि सदाओ ने उसे नहीं मारा। ठीक है? तो इसके बैक एक्सरसाइज तो आप चैप्टर से रिलेटेड है, इसको आप पढ़ेंगे और उसको करेंगे। ठीक है? चैप्टर को बार बार पढ़िएगा, स्टोरी अच्छी तरह से याद होना चाहिए ताकि समझ में आना जा, आ जाना चाहिए, कैरेक्टर्स कौन कौन से हैं, ये सभी आपको ध्यान रहना चाहिए ताकि कहीं से भी क्वेश्चन अगर आ जाए तो आप आसानी से उसे लिख सकें। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। Thank you very.